हेलो दोस्तों, जैसा कि SSC ने अपने प्रीवियस नोटिस के अंदर बताया था कि 22 सितंबर को वो अपना ऑफिशियल नोटिस निकालेंगे जिसके अंदर वो सारे के सारे एग्ज़ाम्स की डेट्स को क्लियरिफाई करेंगे। तो दोस्तों आज वो नोटिस आ चुका है और बहुत खुशी की बात है कि हमने जितनी भी ट्विटर कैंपेन्स वगैरह करी थी उसका हमें फ्रूटफुल रिजल्ट्स हमारे सामने हैं। SSC ने सारी की सारी एग्ज़ाम्स की डेट्स क्लियर कर दी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और SSC कमीशन अब विलिंग है कि वो अपना काम स्मूथली करें और टाइम पे करें। तो दोस्तों बहुत अच्छी बात है, आप लोग अपनी मेहनत में कोई कमी मत रखिए, अभी से आप शुरू हो जाइए अपनी तैयारी को लेके। और एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिल रहा है, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए आपकी। और शुरू करते हैं हम अपने कुछ इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम से। पहला एग्ज़ाम CHSL का एग्ज़ाम है 2019 वाला, जिसका टायर वन का एग्ज़ाम 12 अक्टूबर से शुरू होना है और वो 26 अक्टूबर तक फिनिश होगा। ठीक है दोस्तों, तो जो कि बहुत नज़दीक आ चुका है। फिर इसके बाद में कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल जो 2019 का एग्ज़ाम है, जिसका टायर टू ऑलरेडी डेट आ रखी थी 2 नवंबर से 5 नवंबर तक, वो अपने शेड्यूल टाइम पे ही है और आपको बहुत टाइम रह गया है, आप कोई कमी मत रखिए, उसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। और 2019 का जो टायर थ्री का एग्ज़ाम होगा वो भी अपने शेड्यूल डेट पे ही है, जो कि 22 नवंबर का डेट है, आ, वो भी जो होना था वही है। और इसके बाद में सब इंस्पेक्टर जो CPO का एग्ज़ाम होता है 2020 के लिए, उसका टायर वन का डेट इन्होंने दिया है 23 नवंबर, वो भी काफ़ी पास है, अब ज़्यादा दूर नहीं रह गया वो भी। और इसके बाद में जो CHSL का एग्ज़ाम है 2019 के लिए, उसका टायर टू का एग्ज़ाम होगा, वो होगा आपका फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी 2021 के अंदर। ठीक है, ये भी समय पे हो जाएगा जहाँ तक उम्मीद है। आ, बाकी जो पास के एग्ज़ाम है उसके लिए तो आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिए ही करिए। और जो सब इंस्पेक्टर का CPO का 2019 वाला पेपर है जिसका टायर वन हो रखा है, उसका टायर टू का एग्ज़ाम इन्होंने 26 मार्च को अरेंज किया है, जो भी अपने टाइम पे हो जाएगा, तो आप उसके लिए भी अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। फिर इसके बाद में CHSL का 2020 का जो एग्ज़ाम है उसकी टायर वन की डेट दे रखी है इन्होंने 22 अप्रैल से 27 अप्रैल तक, और इसकी जो एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन है वो आपका सिक्स्थ ऑफ नवंबर को आएगा और फिफ्टींथ दिसंबर इसका फाइनल डेट होगा आपका एग्ज़ाम फिलअप करने का। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके बाद में सी जो अपना cgl का एग्ज़ाम 2020 के लिए होगा उसका डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट इन्होंने 21 दिसंबर का दिया है और उसका क्लोजिंग डेट 25 जनवरी का है 2021 तक का। उसके लिए भी अब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। जो बिगिनर्स हैं वो अभी से प्रिपेयर शुरू, अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके पास सफिशेंट टाइम है कि आप इस एग्ज़ाम को अच्छी जॉब के साथ में क्रैक कर सकते हैं और अपनी मेहनत में कोई कमी मत रखिए। अब बिल्कुल परफेक्ट टाइम है आपके लिए कि आप अपना एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करें, आपके बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिला हुआ है आपको। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम्स हैं और 2020 का जो CPO का एग्ज़ाम है वो 12 जुलाई को होने वाला है, तो उसकी भी डेट आ चुकी है। दोस्तों बहुत कम टाइम रह गया सब एग्ज़ाम्स के लिए, जी जान लगा दीजिए, शायद ऐसा मौका दोबारा आपके द्वारा ना आए। एग्ज़ाम के ऊपर अभी प्रेशर भी, सॉरी कमीशंस और गवर्नमेंट के ऊपर भी प्रेशर है थोड़ा अनएम्प्लॉयमेंट को लेके, और ये भी चाहते हैं कि एग्ज़ाम टाइम पे कंडक्ट हो जाने चाहिए। तो दोस्तों अच्छे से प्रिपेयर कीजिए और थैंक यू वेरी मच।